Hello everyone, India news sports के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं प्रिया। आज मैं एक ऐसी खबर लेकर आप सबके पास आई हूं जो कि अपने आप में चिंताजनक है। अब ये चिंताजनक क्यों है वो आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता चलेगा। दरअसल क्योंकि England दौरे पर इस वक्त पाकिस्तान टीम है और जाने से पहले 10 प्लेयर्स में कोरोना की पुष्टि हुई थी, उनमें कोरोना की जो रिपोर्ट थी वो पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद तमाम तरह की बातें भी बनी, लेकिन उन सब के बीच उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई और उसके बाद वो England पहुंचे। लेकिन जो ज़रूरी नॉर्म्स होते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि कोरोना काल चल रहा है, वैसे में ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, जो नॉर्म्स है उसको फॉलो करें। क्वारंटीन की भी बात की गई है, अलग अलग मुल्कों में अलग अलग इसको लेकर नॉर्म्स हैं, अलग अलग रूल्स हैं, अलग अलग नियम हैं, अलग अलग कायदे हैं, जिसकी पालना करनी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये मैंडेटरी है कि आप तमाम चीज़ों को समझें, खासतौर पर इस वक्त में जब बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन का जो खतरा है वो बना हुआ है। लेकिन पाकिस्तानी टीम की एक ऐसी तस्वीर निकल कर सामने आई जो कि बहुत ज़्यादा चिंताजनक है, क्योंकि उनकी रिपोर्ट तो नेगेटिव आ गई, लेकिन बावजूद उन्हें क्वारंटीन में रहना होता है। ये एक नियम है जो किसकी जिसको पालना जिसकी पालना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और हर एक इंसान को, चाहे वो आम व्यक्ति हो या फिर खास व्यक्ति हो, हर एक इंसान को उसको मानना होगा। लेकिन जब वहाँ पर England दौरे पर पाकिस्तानी टीम पहुंची तो उन्होंने तमाम रूल्स को ब्रेक कर दिया, यानी कि वहाँ पर इस बात का भी ख्याल नहीं रखा गया कि आपको चौदह दिन के लिए क्वारंटीन में रहना है, और इस बात को दरकिनार करके वहाँ पर जो पाकिस्तानी टीम है वो प्रैक्टिस करते हुए नजर आई। इसके बाद तमाम तरह के गंभीर सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जैसा कि आपको पता होगा कि इस बार जो England and Wales cricket board है यानी कि ECB है वो मेज़बानी कर रहा है, और इससे पहले हमने वेस्ट इंडीज़ को देखा था क्योंकि वेस्ट इंडीज़ भी दौरे पर है, लेकिन वेस्ट इंडीज़ ने तमाम नॉर्म्स को फॉलो किया। लेकिन जब बात आई पाकिस्तानी टीम की तो उन्होंने सारे नॉर्म्स का ख्याल नहीं रखा, जिसके बाद अब गंभीर तरह के सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से तमाम प्लेयर्स जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई, हालांकि बाद में रिपोर्ट नेगेटिव आई, लेकिन बावजूद एहतियात के तौर पर, अपनी खुद की सेफ्टी के तौर पर आप सभी को ये ज़रूरी है कि आप जो नियम कायदे बनाए गए हैं अलग अलग देशों में उनकी सरकारों के द्वारा, आप उसकी पालना करें। लेकिन जो तस्वीर निकलकर सामने आई उसमें जो पाकिस्तानी टीम थी उन्होंने किसी भी चीज़ की पालना नहीं की, जिसके बाद गंभीर सवाल उठते हुए कि आखिरकार इस तरह की लापरवाही जो है वो क्यों बढ़ती जा रही है। आप इसको लेकर क्या कुछ सोचते हैं, आपकी राय क्या कुछ है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.